बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उर्दू का गुलदस्ता। ग्रेड चहारम की किताब नरगिस। आज हम इससे टॉपिक पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सफ़ा नंबर इकतालीस। जी स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं मुख्तलिफ़ हादसात की वजूहात और उनसे बचाव। ये हमारा आज का टॉपिक है, आज का उन्वान है। हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ हादसात जो वाक़यात जो हैं वो रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारे साथ पेश आते हैं, उनको कैसे जो है वो हम रोक सकते हैं, उनके असबाब क्या हैं और उनसे हम कैसे बच सकते हैं। तो हम आगाज़ करते हैं सड़कों पर हादसात की वजूहात। हादसा, हादसात हादसा की जमा है, जिसका मतलब है सानिहात, वाक़यात। वजूहात वजू की जमा है, वजह की, असबाब और ज़रिए। दाएँ बाएँ देखे बगैर सड़क पार करना। अगर तालिब इल्म, अगर हम दाएँ बाएँ देखे बगैर सड़क पार करते हैं तो हम बहुत से हादसात का शिकार हो सकते हैं। लिहाजा जब भी सड़क पार करें, आपने दाएँ और बाएँ देखकर सड़क पार करनी है। मसरूफ़ सड़क के किनारे ट्रैफिक का ख्याल किए बगैर खेलना और सड़क पर आ जाना। कोशिश कीजिए कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा सड़क पर रश है, ट्रैफिक है, तो आप बग़ैर ट्रैफिक को देखें वहाँ पर ना खेलेंगे और ना ही वहाँ पर अचानक से जो है वो आ जाएंगे, क्योंकि अगर आप इन दोनों बातों का ख्याल नहीं रखेंगे तो आप हादसे का शिकार हो सकते हैं। साइकिल या कोई भी सवारी बहुत तेज़ी से या ज़िग ज़ैग चलाना। आपके पास साइकिल है या कोई भी सवारी है तो आपने उसकी रफ्तार को आहिस्ता करना है और ज़िग ज़ैग की सूरत में उसको चलाने की कोशिश नहीं करनी, क्योंकि इससे कोई भी हादसा पेश आ सकता है और आप नुकसान से दो चार हो सकते हैं। सड़क पर पानी गिरा होने की सूरत में गाड़ी या साइकिल की रफ्तार आहिस्ता ना करना। स्टूडेंट्स, आप कोशिश करें कि जब भी आप जो है वो सड़क पार कर रहे हैं, आपके पास गाड़ी है या साइकिल है और अगर सड़क पर पानी मौजूद है तो आप उसकी रफ्तार को हल्का कर दें, क्योंकि गाड़ी फिसल सकती है, साइकिल फिसल सकती है, जिसकी वजह से आपको नुकसान होगा।
सड़क के किनारे चलते हुए अपना रुख आने वाली ट्रैफिक की तरफ ना रखना। अगर आप सड़क पर जो है किनारे पर चल रहे हैं और आप दाएं और बाएं जो है वो आने वाली ट्रैफिक को नहीं मद्देनज़र रख रहे तो इससे कोई भी हादसा जो है वो पेश आ सकता है। इन तमाम वजूहात के अलावा भी हादसात की बहुत सी वजूहात होती हैं। सोचिए और कोई सी दो वजूहात लिखिए। जी स्टूडेंट्स, आपका ये नोटबुक का काम है। आपने वो दो वजूहात जो हैं वो ख़ुद से सोचनी है और उनके ऊपर काम करके लिख के दिखाना है। घरों में हादसात की वजूहात। हीटर, चूल्हे या जनरेटर की गैस का बटन खुला रह जाना। बहुत से हादसात जो हैं वो इस तरह से पेश आते हैं जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसानात जो हैं वो हो जाते हैं। कभी भी जो है वो हीटर, चूल्हे या जनरेटर की गैस का बटन छोड़े बगैर बटन आपने बंद करना है। अगर आपने बंद नहीं किया तो आपको कोई भी हादसा जो है वो पेश आ सकता है। छोटे बच्चों का गलती से कोई दवा खा या पी जाना। हमेशा दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। इसकी वजह यह है कि छोटे बच्चे नहीं जानते कि कोई भी दवा कौन सी है, किस मर्ज़ की है। अगर वो इसका इस्तेमाल कर लेते हैं तो वो उनके लिए इंतहाई मुज़र है। चाकू या छुरी का लापरवाही से इस्तेमाल। शीशा टूटने से हाथ या जिस्म का कोई हिस्सा ज़ख्मी हो जाना। आप कोशिश कीजिए कि चाकू या छुरी का आप इस्तेमाल लापरवाही से ना करें, क्योंकि अगर आप इनका इस्तेमाल लापरवाही से करेंगे तो इससे आपको नुकसान हो सकता है। इसी तरह अगर कोई शीशे की चीज़ टूट जाती है तो आप फौरी तौर पे उसको समेट लें ताकि आप जो है वो उससे महफूज रह सकें और आपका कोई नुकसान ना हो। खोलता पानी या घी या तेल जिस्म पर गिरने से नुकसान हो जाना। ये ख़ास तौर पे आम रूटीन में, आम जो है वो रोज़मर्रा ज़िंदगी में ऐसा देखने में आता है। लिहाजा जो पानी गर्म है या घी है गर्म या तेल, तो आप कोशिश कीजिए कि आपके जिस्म पर ना गिरे ताकि आप नुकसान से बच सकें। बिजली के सॉकेट में हाथ या उंगली चली जाना और इससे करंट लगना। बिजली की चीज़ों से हत्तुल वसा कोशिश कोशिश करें कि बिजली के तमाम इस्तेमाल होने वाले आलात से आप दूर रहें और एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें ताकि आप उनके नुकसानात से बच सकें। नीचे लिखी गई एहतियाती तदाबीर की वजूहात लिखिए कि ऐसा करना क्यों ज़रूरी है। मिसाल, तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। ऐसा वजह, ऐसा करना इसलिए ज़रूरी है कि बच्चे गलती से कोई दवा खा या पी सकते हैं जो उन्हें बहुत नुकसान दे सकती है। घर में इस्तेमाल होने वाली कीड़े मार दवाएं, ब्लीच, फिनाइल, पेट्रोल या मिट्टी का तेल वगैरह किसी मशरूब या ड्रिंक की बोतल या डिब्बे में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि अगर गलती से वो इन तमाम चीज़ों का इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। शीशे की चीज़ें मसलन ग्लास वगैरह टूटने पर फ़ौरन जगह बिल्कुल साफ़ कर देनी चाहिए ताकि आप महफूज रह सकें। छोटे बच्चों की निगरानी ज़रूरी है कि वो बिजली के स्विच या आग के पास ना जाएं। ठीक है, शुक्रिया। आपने जाना होगा कि सड़कों पर हादसात की क्या वजूहात हैं, इसी तरह से घरों में हादसात की वजूहात क्या हैं। आपने कोशिश करनी है और एहतियाती तदाबीर अख्तियार करनी है ताकि आप इन हादसात से महफूज रह सकें और इस उन्वान को, इस मौजू को पढ़ाने का मकसद भी यही है। ठीक है, शुक्रिया।